नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पे। पाँचवें चरण के लिए मतदान लगातार जारी है। कई जगह से आ रही है खबर, मशीनों में पाई गई गड़बड़ी, मतदान हुआ बाधित। वहीं कई जगह यहाँ पे लगे हैं बूथ कैप्चरिंग के भी आरोप। पूरी खबर आगे जानते हैं वीडियो में। वहीं खबरों की तरफ चलने से पहले अगर आप लोग भी मानते हैं इस बार के आम चुनाव में इंडिया गठबंधन बढ़त बनाए हुए है तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा जय हिंद जय भारत। पहली बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। हाँ, आठ राज्यों की उनचास सीटों पर वोटिंग जारी है। सुबह ग्यारह बजे तक यहाँ पर पच्चीस फीसदी के आसपास मतदान देखने को मिला है। कई यहाँ पे दिग्गजों ने किया है मतदान। आप सभी को बताते चले, महाराष्ट्र की तेरह लोकसभा सीटों पे यहाँ पे मतदान हो रहा है और इसके बाद यहाँ पे महाराष्ट्र के चुनाव संपन्न हो जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ आपको बताते चलें, लगातार विपक्षी नेता BJP पे हमलावर नजर आए हैं। इसी क्रम में ताजा अपडेट निकल के आ रही है। congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि मतदाताओं से अपील की है कि लोकतंत्र के लिए वोट डालना है, तानाशाही के लिए नहीं। खड़गे ने कहा कि ईवीएम पर बटन दबाने से पहले याद करें कि हमें प्रेम और भाईचारे के लिए वोट डालना है, नफरत के लिए नहीं। बेरोजगारी, महंगाई के खिलाफ वोट डालना है, चंद पूंजीपतियों को और अमीर बनाने के लिए नहीं। आम जनता से मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह अपील भी की है। और इसी के साथ अगली अपडेट की ओर बढ़ते हैं। लेटेस्ट अपडेट आ रही है, रायबरेली में कई मतदान केंद्रों पर मशीन खराब पाई गई है और वहीं मोहनलालगंज में तो मतदान अधिकारी आधार कार्ड को ही मान्य नहीं मान रहे। यूपी के यहाँ पे कई जिलों में आज मतदान हो रहा है और पांचवें चरण के तहत यहाँ पे लखनऊ के मोहनलालगंज क्षेत्र में भी मतदान हो रहा है। रायबरेली अमेठी में, रायबरेली में एक बूथ पर बीस इलेक्ट्रॉनिक मशीन खराब होने की सूचना है। इसके चलते वहां मतदान देर से शुरू हुआ। वहीं यहां पे लगातार समाजवादी पार्टी भी कई जगह इलेक्ट्रॉनिक मशीन खराब होने की शिकायत दर्ज करा रही है और कई जगह बूथ के बाहर BJP कार्यकर्ता हंगामा भी करते नजर आए हैं, जिसको लेके यहां पे चुनाव आयोग को शिकायत भी भेजी है समाजवादी पार्टी ने। तो वहीं मोहनलालगंज लोकसभा में आधार कार्ड से वोट डालने न देने की शिकायतें भी सामने निकल के आई हैं। इसी के साथ अगली बड़ी अपडेट की ओर बढ़ते हैं। दूसरी ओर यहाँ पे सीएम केजरीवाल का बड़ा बयान सामने निकल के आया है। इंडिया गठबंधन की सरकार बनने पर दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा सुनिश्चित किया जाएगा। दिल्ली के सीएम केजरीवाल ने दावा किया कि भाजपा इस बात से घबरा गई है कि लोकसभा चुनाव के बाद केंद्र में इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी तो इसमें शामिल आप पार्टी यह सुनिश्चित करेगी कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा मिल जाए।
दक्षिण दिल्ली संसदीय क्षेत्र में चुनावी सभाओं को संबोधित करते हुए केजरीवाल ने आरोप लगाया कि नरेंद्र मोदी विपक्षी नेताओं को जेल भेज रहे हैं और यहाँ पे लगातार आम आदमी पार्टी को ही निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि कई प्रदेशों में आम आदमी पार्टी सीधे तौर पर BJP को टक्कर दे रही है, जिसने BJP की चिंताएँ बढ़ा के रख दी हैं। इसीलिए आम आदमी पार्टी के नेताओं को, यहाँ तक कि पूरी आम आदमी पार्टी को ही दोषी बनाने के लिए सरकार लगी है। यहाँ पे BJP पे जोरदार तरीके से हमलावर नजर आए अरविंद केजरीवाल। पाँचवें चरण का मतदान जहाँ एक तरफ जारी है तो एक ताजा अपडेट आ रही है वोट फ्रॉम होम को लेकर। पचपन सौ लोग कर रहे हैं घर से मतदान। बहुत से लोग बढ़ती उम्र या किसी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी के कारण पोलिंग बूथ पर जाकर वोट नहीं कर पाते और इस कारण कई बार यहाँ पे वह मतदान करने से चूक जाते हैं या फिर उनकी जगह कोई और मतदान करके नियमों का उल्लंघन करता है। हालाँकि अब चुनाव आयोग वर्क फ्रॉम होम की तरह ही वोट फ्रॉम होम की सुविधा इस बार दे रहा है। इस Loksabha election में भी हजारों लोगों ने इस विकल्प को चुना है। आपको बताते चलें, लगभग दिल्ली में ही तेरह सौ मतदाताओं ने डाक मतपत्र सुविधा का विकल्प चुनकर दो दिनों में अपने घरों से आराम से वोट डाला। और आपको बताते चलें, यहाँ पे यह आंकड़ा अभी और भी बढ़ने वाला है। लोग लगातार इस प्रक्रिया के लिए आवेदन कर रहे हैं। इसी बीच प्रियंका गांधी का बड़ा बयान आया है, बोली हैं आपका एक वोट देश को महँगाई, बेरोजगारी और आर्थिक संकट से मुक्ति दिलाएगा। जी हाँ, इस समय की ताजा बड़ी खबर आ रही है। प्रियंका गांधी लगातार अब भी चुनाव प्रचार कर रही हैं। अमेठी में तो मतदान हो रहा है, वहीं अब अन्य बची हुई सीटों पर प्रियंका गांधी चुनाव प्रचार के लिए रवाना हो चुकी हैं। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए पाँचवें चरण में उनचास सीटों पर यहाँ पे मतदान हो रहा है। वहीं प्रियंका गांधी भी BJP पर लगातार हमलावर हैं। उन्होंने कहा कि हर नागरिक को 25 लाख रुपए के मुफ्त इलाज की सुविधा मिलेगी, 30 लाख, लाख सरकारी नौकरियाँ मिलेंगी, एससी, ओबीसी और एसटी को उचित भागीदारी मिलेगी। आपका एक वोट देश के लोकतंत्र और संविधान की रक्षा करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं प्रियंका गांधी ने सभी देशवासियों से अपील की है, ज्यादा से ज्यादा संख्या में मतदान करें। आपका एक वोट देश को महँगाई, बेरोजगारी, आर्थिक संकट से मुक्ति दिलाएगा और देश को मजबूत करेगा। जी हाँ, ताजा बड़ी खबर आ रही है। एक युवक ने आठ बार डाला BJP को वोट, पुलिस ने किया गिरफ्तार, चुनाव आयोग ने पूरी पोलिंग टीम को ही किया है सस्पेंड। लोकसभा चुनाव के पाँचवें चरण के लिए वोटिंग जारी है। इसी बीच चौथे चरण से एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई। तेरह मई को एटा में भी मतदान हुआ था और उसी दौरान एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें एक व्यक्ति ने आठ बार वोट डाला और कमल के फूल का बटन दबाया। पुलिस ने उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया, हालाँकि वह नाबालिग है, और मुकदमा भी दर्ज कर लिया। आपको बताते चलें, चुनाव आयोग ने उस पोलिंग बूथ पर दोबारा मतदान कराए जाने की यहाँ पे बात कही है और पुनः मतदान होगा। इसके साथ ही पूरी पोलिंग पार्टी को यहाँ पे चुनाव आयोग की ओर से सस्पेंड किया गया है और आगे यहाँ पे गिरफ्तारियाँ भी हो सकती हैं। ये सामने निकल के आई है ताजा अपडेट। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं।
कर्नाटक से बड़ी खबर आ रही है। कर्नाटक के BJP विधायक हरीश पूंजा पर हाल ही में एक हिस्ट्री सीटर की रिहाई की मांग को लेकर पुलिस स्टेशन में घुसने के बाद एक अधिकारी के साथ बदसलूकी करने का आरोप लगा। BJP विधायक पर आरोप है कि उन्होंने पुलिसकर्मी को अपना काम करने में बाधा डालने का काम किया था। जानकारी के मुताबिक BJP विधायक पे यहाँ पे अब केस भी दर्ज हो गया है। हिस्ट्री सीटर की मांग की रिहाई पर BJP विधायक ने थाने में जबरदस्त हंगामा किया था। कर्नाटक का मामला है और वहां पे congress सरकार है, जिसके बाद अब यहाँ पे BJP विधायक पे एक्शन तेज होता दिख रहा है। अधिकारियों से बदसलूकी पर यहाँ पे केस दर्ज हो गया है। महाराष्ट्र की तेरह सीटों पे जहां एक तरफ मतदान हो रहा है और दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे पूर्व सीएम का आया है बड़ा बयान सामने निकल के। जी हां, बोले चार जून को बनेगी इंडिया गठबंधन की सरकार। उद्धव ठाकरे ने बीते दिन आरोप भी लगाया था कि अगर BJP एक बार फिर से सत्ता में आई तो इस बार उनका पूरा प्लान है कि वह आरएसएस पर ही बैन लगा देंगे, प्रतिबंध लगा देंगे। उद्धव ठाकरे का बयान सोशल मीडिया पे काफी वायरल हुआ था। अब यहाँ पे पूर्व सीएम ने कहा कि मैं चार जून के बाद इंडिया गठबंधन के शपथ ग्रहण समारोह में मोदी और शाह को आमंत्रित करूंगा कि आप लोग भी आइए शपथ ग्रहण समारोह में। देख सकते हैं इंडिया गठबंधन के तमाम यहाँ पे सहयोगी दल भी पूर्ण रूप से आश्वस्त हैं कि चार जून को इंडिया गठबंधन की ही सरकार बनेगी। उद्धव ठाकरे लगातार BJP पर हमलावर हैं। आप लोगों की क्या कुछ राय है खबर पे जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। अगली न्यूज आ रही है। वहीं दूसरी तरफ आईपीसी सीआरपीसी के नए कानून के तहत यहाँ पे कुछ विसंगतियां होने की बात कही गई थी। एक जनहित याचिका दायर की गई जिस पर आज सुप्रीम कोर्ट की बेंच सुनवाई कर रही है। जी हाँ, केंद्र सरकार ने तीनों कानूनों में बदलाव किया था और अब इन्हें सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी कि इनमें खामियां हैं, गलतियां हैं, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने याचिका पर सुनवाई करने के लिए लिस्ट किया था। ये ताजा बड़ी खबरें थीं आज की। हर एक लेटेस्ट न्यूज आप तक पहुंचाई इस एक वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।